जोहार साथी जोहार, मैं आपका दोस्त जितेंद्र, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। विधानसभा चुनाव को लेकर के अगर JLKM Party की बात करें तो JLKM केंद्रीय अध्यक्ष टाइगर जयराम महतो जी और उनके पार्टी के द्वारा आधिकारिक तौर पर लगभग 20 सीटों का जो नामों की घोषणा कर दी गई है। तो फिलहाल मैं अभी बात करता हूं धनबाद जिला के धनबाद विधानसभा क्षेत्र की। तो JLKM Party के तरफ से धनबाद विधानसभा क्षेत्र में Sapan Modak जी को जो है प्रत्याशी के रूप में नाम की घोषणा कर दी गई है। अब विधानसभा चुनाव को लेकर के किस प्रकार की तैयारियां तेज कर दी गई हैं और साथ ही Sapan Modak जी किस प्रकार से पार्टी में शामिल हुए या किस प्रकार का जो है अपनी रणनीति कर रहे हैं, राजनीतिक अनुभव कैसा है, क्या कुछ विचार लेकर के आए हैं, इस बार विधानसभा चुनाव में अगर यदि फतेह मिल पाती है तो क्या कुछ क्षेत्र की जनता के लिए करेंगे और विधानसभा भवन में जाकर के क्या कुछ JLKM Party की तरफ से बात रखेंगे। सबसे पहले आपका जोहार और स्वागत करते हैं हमारे चैनल में।
सबसे पहले आपका चैनल को जोहार और आभार प्रकट करता हूं और तमाम झारखंड के शहीद को मैं नमन करता हूं और झारखंड वासियों को आभार और शुभकामनाएं।
सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई कि धनबाद विधानसभा क्षेत्र से JLKM Party की तरफ से उम्मीदवारी जो है पेश कर दी गई है और प्रत्याशी के रूप में घोषित कर दिया गया है।
इसके लिए धन्यवाद।
तो फिर तैयारियां जो है किस प्रकार की जो है कर रहे हैं?
देखिए, तैयारी हम लोग का काफ़ी ज़मीनी स्तर से हो रहा है, क्योंकि धनबाद एक ऐसा विधानसभा है
हम्म, हम्म,
कि जो मुद्दा ही मुद्दा है। आज तक स्थानीय व्यक्ति को, यहाँ के लोगों को मूलभूत सुविधा नहीं मिल पाई है, जिसके चलते आज हम लोग झारखंड झारखंड का जो परिस्थिति और स्थिति है ये किसी से छिपा हुआ नहीं है।
हम्म, हम्म।
धनबाद हो या झारखंड हो, आप धनबाद में देखे होंगे, पूर्व में भी भाजपा के विधायक रहे हैं, वर्तमान में भी भाजपा के विधायक हैं, सांसद भी भाजपा के, मेयर भी भाजपा के, पूर्व में मुख्यमंत्री भी भाजपा के रहे हैं और आज वर्तमान में प्रधानमंत्री भी भाजपा के हैं। लेकिन इतना भाजपा के धनबाद से लेकर दिल्ली तक सरकार रही, लेकिन धनबाद ही नहीं, पूरे झारखंड में विकास बोल के कुछ नहीं किया गया। इसीलिए आज हम लोग झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा द्वारा अधिकार यात्रा निकाले हैं कि झारखंड के लोगों को जो अधिकार चाहिए वो अधिकार के लिए हम लोग यात्रा पूरे राज्य में, पूरे इक्यासी विधानसभा में ये यात्रा चल रहा है।
तो अधिकार यात्रा निकालने से सिर्फ के मात्र से लोगों का अधिकार मिल पाएगी क्या? अन्य जो पार्टियां वो तो योजना के तहत जो है राशि देने का काम कर रहे हैं।
देखिए, जो भी अभी सरकार में जो आप राशि की बात कर रहे हैं, आप मैंने आपका इशारा मैं समझ रहा हूँ कि जो महिला को आप मैया सम्मान योजना के बारे में कह रहे हैं, आज झारखंड का बेटा पढ़ लिख कर बीटेक पीएचडी करके घर में बैठा हुआ है, बेरोजगार झेल रहा है, और आप उस माँ को बोलते एक हज़ार रुपया दे के सम्मान देंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
उस माँ अपना घर में बेटा को बैठा कर रखेगा और एक हज़ार का सम्मान में आप क्या सोचते हैं, सम्मान झारखंड के माता बहन को एक हज़ार में क्या सम्मान मिलने वाला है? अगर आप मानते
उसको बढ़ा, उसको तो बढ़ाया जा रहा है।
अगर आप मानते हैं कि हमारे माता बहन को एक हज़ार में सम्मान मिलना चाहिए, तो माननीय विधायक और सांसद को भी उतने मिलना चाहिए जितना हमारे माता को मिल रहा था। एक हज़ार दे रहे हैं तो आप उसको विधायक को भी उतने मिलना चाहिए। तब हम लोग जानेंगे कि एक विधायक और सांसद को भी एक ही हज़ार मिल रहा है, तो हम लोग मानव सम्मान का स्वागत करेंगे।
आप भी तो विधायक बनने की जो तैयारी कर रहे हैं।
तो हम लोग का जो घोषणा पत्र आप पढ़े होंगे कि जो भी हम लोग का सैलरी होगा, जो भी राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी, वो पचहत्तर परसेंट जनता के प्रति खर्च किया जाएगा।
हम्म।
और धनबाद विधानसभा में प्लस पाँच परसेंट आप जोड़ दिए हैं कि अस्सी परसेंट जनता के बीच में देंगे हम लोग।
हम्म। जयराम महतो जी को जिस प्रकार से कई सारे उनके जो समर्थक है वो भाई सीएम के रूप में उनको जो है कह रहे हैं कि जो है झारखंड में जयराम जी का जो है सरकार बनाना है, उनके लिए ज्यादा से ज्यादा सीट जो है जीत करके लाना है। तो क्या टिकट मिलने मात्र से आप ऐसा समझते हैं कि जयराम महतो की तरफ से अगर टिकट मिल गया है तो धनबाद विधानसभा से जो है हम लोग फतेह कर लेंगे, या कुछ विशेष जो यहाँ के मुद्दों या इनके क्षेत्र में जो है विशेष तरीके का जो है आपको तैयारी करने की जरूरत है?
देखिए, आप जो बोले सीएम की बात, आज पूरे झारखंड साढ़े तीन सौ करोड़ जनता चाह रहा है ये परिवर्तन कि झारखंड राज्य चौबीस साल हो गया अलग किया हुआ, लेकिन किसी भी पार्टी ने झारखंड के हित के बारे में नहीं सोचा। आज ये उनतीस साल का लड़का, एक गरीब घर का बेटा, ये सोच रहा कि झारखंड का विकास कैसा हो, झारखंड कैसे फले फूले। और आप बोले कि जो जो समस्या समस्या तो इतना गिनवाएंगे कि कहीं आपको जगह नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
अगर हम समस्या धनबाद की बात करते हैं, जो यहाँ की खतियानी समस्या हम बताते हैं, अगर यहाँ के जो खतियानी व्यक्ति, जो ज़मीन का मालिक है, जो ज़मींदार है, आज वो लोग काम करने के लिए कहाँ जाते हैं? अंचल अधिकारी के पास, सीओ के पास, वो ब्लॉक जाते हैं।
हम्म।
जो झारखंड का जो आज मूलभूत सुविधा, मान के चले अगर हमारे पास ज़मीन है, हम सरकार को खजाना देना चाहते हैं, उसके लिए अंचल अधिकारी के पास हम लोग जाते हैं कि भाई हमारा खजाना जमा किया जाए, रसीद कटाया जाए, मालगुजारी जो होता है, उसके लिए भी क्या होता है, पैसा देने जाते हैं लेकिन काम नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? कि झारखंड के लोगों को परेशान किया जा रहा है।
और काम किसका हो रहा है? जो गेराबाद जमीन है, जो सरकार का जमीन है, उस जमीन पर भू माफिया द्वारा रातों रात रसीद कर दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ का स्थानीय व्यक्ति को अपना जो जमीन है उसका रसीद काटने के लिए हवाई चप्पल हो या जूता किया जा रहा है।
उनका समस्या, उनका समाधान, इन सब चीज़ों को लेकर के जब भी चुनाव आता है तो सभी प्रत्याशी तो इस प्रकार की तो बात करते हैं, लेकिन जनता का ऐसा कहना है कि जब चुनाव पार हो जाता है फिर हमें जो है लोग भूल जाते हैं, या जो जनप्रतिनिधि जो जीत करके आते हैं वो हमें भूल जाते हैं।
देखिए, जनता का कहना जायज है। आज भी जिस क्षेत्र से हम लोग गुजर के आ रहे थे पूर्व में, अभी बहुत सा जनता हम लोग को जहाँ भी यात्रा में भेंट हुआ, लोकसभा चुनाव में बड़ा बड़ा घोषणा की उन लोग को, सड़क देंगे, पानी देंगे, बिजली देंगे, लेकिन जीतने के बाद उस जनता तक यहाँ का कोई भी प्रतिनिधि नहीं पहुँचा। ये दुर्भाग्य है। और जिस परिस्थिति में आज हम देख रहे हैं कि लग रहा कि आने वाला दिन में कोई भी भाजपा का प्रत्याशी हो या कांग्रेस का प्रत्याशी अगर उस क्षेत्र में जाएगा, क्योंकि सब घोषणा करके आया है और पब्लिक पूरा गुस्सा के मूड में है।
तो अभी जयराम महतो के पार्टी की तरफ से आपको जो है टिकट मिल चुका है, तो फिर JLKM Party में जो है शामिल होने का, जयराम महतो जी से जुड़ने का क्या मतलब रहा? उससे पहले आप राजनीति को जो है देखते आ रहे थे।
देखिए, पहले पूर्व में मैं झारखंड मुक्ति मोर्चा में रहा है, ठीक है, लेकिन जिस आशा और विश्वास के साथ पूरे साढ़े तीन करोड़ जनता ने राज्य में मुख्यमंत्री बनाए, झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार बनाई, लेकिन वो खरा नहीं उतरे, जिसके चलते हम लोग झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा में आए हैं, झारखंड के हित के लिए, झारखंड की दिशा दशा बदलने के लिए आए हैं।
जयराम महतो जी में, जयराम महतो जी को लेकर के, उनके विचारों को लेकर के आप क्या समझ रहे हैं, क्या समझ रहे हैं कि जो इस पार्टी में शामिल होकर के टिकट मिल करके अब जो है यहाँ के क्षेत्र की जो है विकास या इनके बदलाव को लेकर के कुछ विशेष कार्य जो है कर सकते हैं?
बिल्कुल, उनके विचार प्रत्येक घर तक पहुँच चुका है, प्रत्येक पब्लिक जनता जान रहा है और परिवर्तन होगा। सिर्फ धनबाद ही नहीं, पूरे झारखंड में परिवर्तन होगा। और इस बार जो चुनाव विधानसभा में हो रहा है, ये कोई धन बल और बाहुबल एक तरफ होंगे और हमारे गरीब प्रत्याशी एक जन बल की ओर रहेंगे। और आने वाले दिन में झारखंड में जो सरकार बनेगी वो हमारे टाइगर जयराम महतो की होगी और माननीय मुख्यमंत्री टाइगर जयराम महतो जी होंगे।
टिकट मिलने के बाद आपके कार्यकर्ता और आपके क्षेत्र की जनता क्या कहती है?
देखिए, स्वागत किया है। आज कार्यकर्ता का ही then है जो मुझे टिकट मिला है। कार्यकर्ता का एक चाहत था, उनका एक डिमांड था, उस डिमांड को माननीय टाइगर जयराम महतो जी ने रखे हैं और कार्यकर्ता का मनोबल को बढ़ाने का काम किया है।
वर्तमान राजनीति में जिस प्रकार से टाइगर जयराम महतो जी को तरह तरीके का राजनीतिक चीजों में जो घेरने का जो जो काम कर रहे हैं, उस बीच आप जयराम जी को कह रहे हैं कि जयराम जी का सरकार बनाना है।
और धनबाद विधानसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो यहाँ पर शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र भी है। शहरी क्षेत्र में काफी ज्यादा वोटर है और जिस प्रकार का जो राजनीति में जयराम महतो जी के द्वारा विचार में जो मुद्दे जो लाए जा रहे हैं वो ज्यादातर यहाँ के स्थानीय लोगों की बात है, झारखंडी की बात है, ग्रामीण क्षेत्रों की बात है। तो फिर शहरी क्षेत्रों में अपने साथ उन लोगों को फिर कैसे जोड़ पाएंगे?
देखिए, आपको एक पता होना चाहिए कि धनबाद विधानसभा में चार लाख अंठावन चार सौ सॉरी चार सौ अंठावन बूथ हैं, जिसमें वोटर हमारा चार लाख तैंतीस हज़ार एवरेज माने साढ़े चार लाख वोटर है, जिसमें से ग्रामीण का जो यहाँ के झारखंडी उसका दो लाख साठ हज़ार वोटर है, बाकी बाहरी का है। और ये लोग क्या करते हैं, एक हवा बनाता है, एक मजमा बनाता है कि हम लोग ज़्यादा हैं। अरे भाई ज़्यादा तो आप गिनवाइए ना, पोलिंग करवाइए। कारण क्या होता है ना कि झारखंड का आदमी सीधा साधा, वो लोग बड़ा बड़ा प्रलोभन दे देता था और ये सीधा साधा का फायदा ये लोग उठा लेता था। इस बार ये चीज़ धनबाद में नहीं होने वाला है।
देखिए, जब वोट की बात आती है तो तरह तरीके का कहते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, आप किन्हीं और पार्टी के ऊपर कह रहे हैं, कोई पार्टी आपके ऊपर जो है आरोप लगाएगा, लेकिन उसमें जनता का जो विश्वास है वो किस प्रकार से बना रहेगा। अगर हम बात करें Sapan Modak जी को, अब आगे चलकर अगर इनको मौका मिल है धनबाद विधानसभा क्षेत्र में, अगर यदि जनप्रतिनिधित्व करने का अवसर मिलता है तो वो हमारे लिए जो है बेहतर कार्य करेंगे।
देखिए, जो धनबाद का जो मूलभूत जो दिक्कत है, जो यहाँ के जनता की आवश्यकता है, आज के डेट में देखिएगा यहाँ बिजली का काफ़ी दिक्कत है।
आज बिजली का समस्या हो रही है।
बिल्कुल, आज सरकार कह रही है कि 200 यूनिट फ्री देंगे, कर रही है ना, बहुत बड़ा पॉइंट है। इसको मैंने आपको देखना होगा 200 यूनिट क्या है। देखिए, धनबाद विधानसभा ही नहीं, पूरे जिला में आठ घंटा दस घंटा बिजली डाउन रहता है। तो सरकार ने एक सर्वे करवाया, एक एजेंसी ने सर्वे करवाया कि यहाँ धनबाद में हम लोग बिजली नहीं देते हैं, जबकि बिजली का उत्पादन मेरा ही यहाँ होता है। तो ये लोग सर्वे करा कर देख लिया कि ये लोग दस यूनिट पचास यूनिट महीना में चलने वाला है, इससे ज़्यादा नहीं चलता है। तो उसने घोषणा पत्र लाया कि दो सौ यूनिट हम लोग फ्री देंगे। सिर्फ यहाँ के जनता को गुमराह किए हैं। अगर आप आठ घंटा अगर बिजली देते तब हम मानते कि आप दो सौ यूनिट फ्री दे रहे हैं, लेकिन यार जब बिजली ही नहीं दे रहे हैं तो फ्री का कोई तुक नहीं बनता है।
JLKM Party के ऊपर और Sapan Modak जी के ऊपर यहाँ की जनता किस प्रकार से भरोसा जताएगी? भरोसे से जो है वोट जो है लेने की जो है संभावना है।
देखिए, भरोसा इसलिए जताएगी, जो उनका दुख और दर्द है वो हमसे कोई ज़्यादा नहीं जानता है, क्योंकि इसी क्षेत्र से हम लोग भी आते हैं। आज मान के चलिए, जो धनबाद में देखिएगा आप सड़क के किनारे रात को आइए, कभी दस बजे ग्यारह बजे, गोदड़ पार कीजिए, केंदुआ पार कीजिए, बहुत सा ऐसा क्षेत्र भी है, रात को हमारे माता और बहन डेगची लेकर खड़ा रहती है। क्यों? पानी के लिए। सरकार तो बड़ा बड़ा घोषणा करती है हम पानी दे रहे हैं, लेकिन माता और बहन रात को क्यों पानी के लिए खड़ा? अगर आप पानी देते हैं तो डेगची लेकर क्यों खड़ा रहते हैं? ठीक है, आज अगर पानी नहीं मिलेगा तो निश्चित तौर पर घर में खाना वो नहीं बनेगा। अगर हमारे माता और बहन को समय पर पानी नहीं मिलेगा तो कोई भी काम घर में नहीं चल हो पाता है। अगर आप शिक्षा की बात करेंगे या चिकित्सा की भी बात अगर हम हम लोग करते हैं, मान के चलिए जैसे हमारे पास शहीद निर्मल महतो का जो पूर्व पीएमसीएच के नाम पर जाने जाते हैं, तो आज भी हमारे वहाँ गरीब जाते हैं चिकित्सा कराने के लिए। लेकिन सरकार कहती है कि हम सब चीज़ का व्यवस्था देते हैं, कर रही है, लेकिन जनता से आप जाकर देख लीजिए कि जब भी आप चिकित्सा कराने जाइएगा तो आपको एक पर्ची बना देगा, वो पर्ची में जाइए दवा बाहर से लेकर आइए। वो सरकार कहती है कि मैं करोड़ों रुपया फंड देता हूँ और दवा अवेलेबल रहता है हॉस्पिटल में। ये सिर्फ एक बकवास है, तो सिर्फ जनता को एक दिग्भ्रमित किया जा रहा है। ये सब सुविधा हम लोग देंगे कि जो चीज़ का भी आवश्यकता है। अभी मान के चलिए आप कि हमारा धनबाद कोल कैपिटल जगह है, इसको दिल्ली से देखता है, राज्य से ही नहीं दिल्ली से देखता है, कोल कारखाना के नाम पर जाना जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ किया है? कलकत्ता में किया है। आज यहाँ का मजदूर बेचारा पूरा जीवन भर सर्विस किया, नौकरी किया, लेकिन कार्यालय को रखा है आपका कोलकाता में। इसका मतलब होता है क्या कि कोई भी अगर हम मान के चलिए गाय ले लिए, जानवर ही ले लिए, तो मुंह डाल दिया हम लोग के तरफ कि दाना आप खिलाइए और बाट उधर रख दिया, दूध लोग खा रहा है। तो इस तरह का ये जो रवैया कर रहा है तो बहुत सा मुद्दा है। ये कोल इंडिया का मुद्दा है। अभी देखिए आप ट्रैफिक की जो व्यवस्था है, आप अगर पुटकी से धनबाद जाते हैं दस किलोमीटर है, लेकिन आपको आने जाने में डेढ़ घंटा लगेगा। ये डेली का रूटीन है, ठीक है, समय ज़्यादा लगता है।
हम्म, समय ज़्यादा लगता है।
अगर आपको कोई कोर्ट में कोई इमरजेंसी काम हो या कोई हॉस्पिटल का काम हो तो आप ट्रैफिक जाम में ही फंसे रहिएगा। लेकिन यहाँ की सरकार मान के चलिए जो डबल इंजन की सरकार थी, आज जेएमएम की सरकार है, लेकिन किसी ने भी ये सब समस्या का निदान करने का प्रयास तक नहीं किया है। अगर आप देखिएगा अभी वर्तमान में जो परिस्थिति जो स्टूडेंट का हो रहा है, सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं, सेविका, सहायिका, पारा टीचर का, आज पारा टीचर को भी सरकार कह रही है कि समान काम समान वेतन, हम नहीं कर रहे, सरकार कह रहे हैं कि समान काम समान वेतन। ये काम तो आप समान ले रहे हैं, लेकिन वेतन समान नहीं दे रहे हैं। आप उसी एक टीचर को दे रहे हैं एक लाख वेतन।
मानदेय तो उनको बढ़ा दिया गया।
नहीं, नहीं, मेरा बात आप सुन लीजिए। आप सरकारी टीचर को एक लाख अस्सी हजार साठ हजार पेमेंट देते हैं और उसी पारा टीचर का बारह हजार पंद्रह हजार दे रहे हैं, तो क्या समान काम समान वेतन हुआ? ये सरकार का ही जो उनका जो कथनी है, तो कथनी और करनी में क्या अंतर है ये जनता देख रही है।
तो इस तरह का बहुत सा मुद्दा है। आज पलायन का मुद्दा है, आज बेरोजगारी चरम सीमा पार हो चुका है। झारखंड एक ऐसा राज्य है जहाँ सभी चीज़ मिलता है, लेकिन फिर भी यहाँ के लोग गरीब हैं। आज ग्रेजुएशन करके, पीएचडी करके, बीटेक इंजीनियर करके पलायन कर रहे हैं। कारण क्या है? यहाँ पर नौकरी नहीं मिल रहा। तो कभी भी सरकार ने ये चीज़ नहीं देखा कि आने वाला जो हमारा जो जनरेशन है, ये तो जनरेशन ख़त्म होने के कगार पर खड़ा हो गया है, नेक्स्ट जनरेशन जो आने वाला है उसको भी इससे ज़्यादा बदतर कर देगा। बंगला में एक कहावत होता था कि एक पेट बोलता था, बंगला में हम बोल देते हैं कि एक पेट खवाई दाओ किंतु एक बुद्धि दियो ना। तो सरकार वही रीति कर रहा कि आपको एक हज़ार दे देंगे लेकिन आपको कोई सुविधा नहीं देंगे।
अच्छा, अगर जनता अगर यदि आपको मौका देती है, यहाँ पर जनप्रतिनिधित्व करने का अगर अवसर अगर देती है, तो कैसा जो काम, जो खास विशेष कार्य जो है JLKM की तरफ से, आपकी तरफ से जो है यहाँ के क्षेत्र के वासियों के लिए किया जाएगा?
देखिए, क्षेत्र के वासियों के लिए छोटा-छोटा जो काम है, जो हमारे प्रखंड कार्यालय में जो आज अंचल के पास घूमता है, ब्लॉक में घूमता है, जो आपको हम पूर्व में अभी बताएं कि रसीद काटने के लिए। दूसरी बात, सरकार एक देखिए जनता को किस तरह, यहाँ के जनता को किस तरह दिग्भ्रमित करता है। आज अगर मेरा नाम Sapan Modak है, आज हम जाति प्रमाण बनाएंगे तो Sapan Modak के नाम पर बना, लेकिन मेरा जाति का वैल्यू एक साल या दो साल है। ये जाति भी मेरा साल में पलटता है क्या? पलटता है, कहीं सुने हैं क्या? तो सरकार नहीं चाहता कि आप वन टाइम सिस्टम में बनल रहिए।
उस पर क्या भी काम करेंगे?
बिल्कुल करेंगे। काहे कि देखिए, सरकार चाहता कि आपका प्रत्येक साल आप अंचल अधिकारी के वहां जाकर और ब्लॉक में दरवाजा ठकठकाते रहिए, तो आदमी परेशान है। यहाँ का आदमी अगर हम लोग ऑफिस कार्यालय में ही परेशान रहेंगे तो विकास कैसे करेंगे? आज मान के चलिए, अगर जिस तरह धनबाद का डिमांड है कि धनबाद में एयरपोर्ट बनना चाहिए, धनबाद को मिलेनियम सिटी बनना चाहिए, हम लोग चाहेंगे धनबाद और झारखंड में पूरा मेट्रो सिटी होना चाहिए। अगर हमारी सरकार बनती है तो निश्चित तौर पे पूरे झारखंड में ये मेट्रो सिटी बनाएंगे हम लोग, और धनबाद में भी हम लोग एयरपोर्ट का व्यवस्था करेंगे। और यहाँ का जो मूलभूत जो सुविधा होना चाहिए जो जनता को, कि आज मान के चलिए सुदूर ग्रामीण क्षेत्र से जो शिक्षा के लिए भी बाहर जाना पड़ता, उसका भी हम लोग वहाँ पर व्यवस्था करेंगे। अगर चिकित्सा के लिए आपको 20 किलोमीटर या 100 किलोमीटर आना पड़ता है, वो चीज़ ना होकर हम लोग आपको प्राइमरी पर ही देंगे, उसी गांव में चिकित्सा का व्यवस्था करेंगे जो तुरंत निदान हो।
धनबाद विधानसभा क्षेत्र के लोगों को चुनाव को लेकर के पार्टी की तरफ से क्या संदेश देना है?
ठीक है, सभी हमारे जनता, माता बहन भाई को देंगे कि भैया आप इस बार कांची पकड़ लीजिए, क्या कि 24 साल राज अलग हुआ और सबका पॉकेट भर गया और जनता यहाँ गरीब हो गया। आप इस कांची को पकड़िए और सबका पॉकेट से जितना भी काला धन लेके जा रहा उसको काट के जनता के बीच में बांटने का काम करेंगे।
समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका भी चैनल को।
तो अभी आप लोग सुन रहे थे JLKM Party की तरफ से धनबाद विधानसभा क्षेत्र में प्रत्याशी के तौर पर जिनका नाम घोषणा कर दिया गया है, Sapan Modak जी। इनका जो विचार है विधानसभा चुनाव को लेकर के, क्षेत्र के मुद्दे, क्षेत्र के लोगों को लेकर के, वो आप लोगों ने सुना। बाकी इस बार ये देखना दिलचस्प होगा कि इस बार विधानसभा चुनाव में धनबाद विधानसभा चुनाव धनबाद विधानसभा सीट से यहाँ की जो जनता है वो किसे जो है चुन करके विधानसभा जो है भेजने का कार्य करती है और किस पर ज्यादा से ज्यादा भरोसा बना पाती है। बाकी आप सभी का धन्यवाद। जोहार, जोहार झारखंड, जय झारखंड।